Hello everyone, welcome back to all of you. This is Yash और आज हम एक जावा का बेसिक स्ट्रक्चर समझने वाले हैं प्रोग्राम का। स्टेप बाय स्टेप आप सारे कंपोनेंट्स को समझेंगे इस वीडियो में। जावा के प्रोग्राम का जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है वो पूरा समझने वाले हैं हम इस वीडियो में। तो आप उन बातों का ध्यान रखिएगा जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ और कोई भी मिस्टेक मत कीजिए अपने java program को लिखते टाइम। तो हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे मैंने लिखा हुआ है पब्लिक क्लास हेलो वर्ल्ड है, उसके अंदर मैंने लिखा हुआ है पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन और पैरेंथेसिस में लिखा हुआ है string A R G S and आगे लिखा हुआ है system dot out print hello world and curly braces से इसको क्लोज किया हुआ है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि हमने पब्लिक क्यों लिखा है। ये पब्लिक एक एक्सेस मॉडिफायर है। जो एक्सेस मॉडिफायर्स जो होते हैं वो हम इस सीरीज़ में आगे इसके बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। मैं इसके बारे में एक डेडिकेटेड वीडियो बनाने वाला हूँ, तो इसको हम ठीक से पढ़ने वाले हैं। और इस वीडियो में आप सिर्फ इतना समझ लीजिए कि आप अगर किसी भी प्रोग्राम को लिखेंगे तो आप हमेशा इस बात का याद रखिए कि उसको पब्लिक किसी भी किसी भी इस क्लास के पहले आप पब्लिक का यूज़ ज़रूर करें, बस इस बात का याद रखिए। और हम डिटेल में आगे आने वाले वीडियोस में समझेंगे इसके बारे में अलग से। उसके बाद हम लोग देखते हैं कि क्लास, ये क्लास कीवर्ड लिखा हुआ है मैंने। कोई भी क्लास का नाम लिखते हुए, कोई भी क्लास बनाते हुए हम लोग क्लास कीवर्ड का यूज़ करने वाले हैं जावा में। तो मैंने क्लास लिखा हुआ है, उसके बाद मैंने लिखा हुआ हेलो वर्ल्ड, जो हमारे क्लास का नेम है। अब आप देखिए मैंने हेलो वर्ल्ड का एच कैपिटल बनाया हुआ है और डब्ल्यू कैपिटल बनाया है। ये एक प्रोफेशनल स्टाइल है लिखने का। किसी भी क्लास का नेम अगर हम लिखते हैं तो हमेशा हर एक वर्ड का पहला अल्फ़ाबेट जो होता है वो हम लोग कैपिटल में लिखते हैं। आप इसको स्मॉल भी लिख सकते हैं, लेकिन अगर आपको बेटर रीडेबिलिटी और प्रोफेशनल स्टाइल फॉलो करना है तो आप, मैं रिकमेंड करूँगा मैं आपको कि आप हमेशा पहला अल्फ़ाबेट को कैपिटल बनाइए। उसके बाद लिखा हुआ है public static void main string A R G S. तो पब्लिक के बारे में आपको बता चुका हूँ, ये एक एक्सेस मॉडिफायर है, तो यहाँ पे भी आपको पब्लिक लिखना है दोबारा। स्टैटिक कीवर्ड का यूज़ हम क्यों कर रहे हैं यहाँ पे, स्टैटिक कीवर्ड का, स्टैटिक के बारे में भी हम डिटेल में समझेंगे। अभी आप सिर्फ एक ओवरव्यू ले लीजिए इस प्रोग्राम का, कैसे कोई भी java program को आपको लिखना है और आपको यही बिल्कुल इसी वे में लिखना है। कोई भी लेटर को स्मॉल, कोई भी लेटर को स्मॉल या कैपिटल में चेंज नहीं कर सकते आप। जैसा मैंने लिख रखा है एज it is आपको प्रोग्राम को लिखना है अपने java program को। हाँ, आप चेंज ज़रूर कर सकते हैं, क्लास का नेम चेंज कर सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी नेम दे सकते हैं, लेकिन उसके अलावा जो भी चीज़ मैंने लिख रखी है वो सारी की सारी इंपॉर्टेंट है और आपको एज it is लिखने हैं अपने प्रोग्राम में, वरना आपका प्रोग्राम कंपाइल नहीं होगा और एरर शो करेगा। तो आगे देखते हैं, मैंने स्टैटिक लिख रखा है इसमें। स्टैटिक क्यों रख रखा है मैं, स्टैटिक क्यों लिख रखा है मैंने इस प्रोग्राम में, मैं आपको इतना बता देता हूँ कि स्टैटिक इसलिए रख, लिख रखा है क्योंकि जावा का जो जे वी एम होता है, जावा वर्चुअल मशीन, जब मेन मेथड को कॉल करेगी तो उसको जो सॉरी जब मेन मेथड को जे वी एम कॉल करेगा तो उसको इस का ऑब्जेक्ट बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो डायरेक्टली इस क्लास के नेम से इस मेन मेथड को कॉल कर लेगा। इसलिए मैंने इस स्टैटिक कीवर्ड को लिख रखा है वॉइड। तो वॉइड से मतलब है मेरा ये मेन मेथड जो है वो कुछ भी रिटर्न नहीं करने वाला है, इसलिए मैंने वॉइड लिख रखा है। मेन हमारे मेथड का नेम है जो कि आप देख सकते हैं इसमें मेन एंड पैरेंथेसिस, तो मेन हमारा मेथड है। उसके अंदर हमने पैरेंथेसिस में लिख रखा है स्ट्रिंग नाम का एक एरे बना रखा है, स्ट्रिंग टाइप का सॉरी एक एरे बना रखा है और ए आर जी एस उस एरे का नेम है। तो ये आपको ज़रूरी लिखना है अपने प्रोग्राम में, ये आप मिक्स नहीं, मिस, मिस नहीं कर सकते अपने प्रोग्राम में, वरना आपका कंपाइलेशन एरर आ जाएगा। उसके बाद हम देखते हैं कि system dot out dot print hello world लिख रखा है मैंने। System dot out dot print ये लाइन आप क्यों लिखेंगे? System dot out dot print line अगर आपको कुछ भी अपने प्रोग्राम में आउटपुट करवाना है, अगर आपको स्क्रीन पे आउटपुट शो करवाना है, तो आप हमेशा system dot out dot print का यूज़ करने वाले हैं अपने प्रोग्राम में आउटपुट शो करवाने के लिए। तो हम इसको डिटेल में अंदर से देखते हैं कि कैसे इसमें कंपोनेंट्स, क्या-क्या कंपोनेंट्स हैं इसमें। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं ये सिस्टम क्यों लिखा हुआ है। सिस्टम का एस कैपिटल बनाना है, आपको याद रखना है, हमेशा ध्यान में रखना है कि सिस्टम का एस कैपिटल होगा, स्ट्रिंग का भी एस कैपिटल होने वाला है। अगर आप इसको स्मॉल कर देंगे तो आपका कंपाइलेशन एरर आ जाएगा। तो याद रखिए कि सिस्टम का और स्ट्रिंग का दोनों का ही एस कैपिटल बनाना है। उसके बाद सिस्टम जो है वो एक क्लास है, प्री डिफाइंड क्लास है हमारे जावा में, और स्ट्रिंग भी एक प्री डिफाइंड क्लास है। तो याद रखिए ये दोनों प्री डिफाइंड क्लास हैं और इनके नेम सिस्टम और स्ट्रिंग ये दोनों ही प्री डिफाइंड क्लास है हमारे जावा में। उसके बाद डॉट से हमने आउट लिख रखा है और प्रिंट फंक्शन को कॉल किया है। ये जो आउट है वो एक रेफरेंस कंटेन करता है ऑब्जेक्ट का, और रेफरेंस किस ऑब्जेक्ट का कंटेन कर रहा है वो प्रिंट स्ट्रीम क्लास के प्रिंट स्ट्रीम क्लास के ऑब्जेक्ट का रेफरेंस आउट जो है वो कंटेन किया हुआ है। आपको ज़्यादा डिटेल में समझने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको सिर्फ ओवरव्यू बता रहा हूँ। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता इस वीडियो में तो आपको आगे आने वाले वीडियोस में जब हम डिटेल में क्लास क्या होता है, मेथड्स क्या होते हैं डिस्कस करेंगे, तब आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अभी आप सिर्फ इतना ध्यान रखिए कि मैं जैसा जैसा बता रहा हूँ आप वैसे ही अपने प्रोग्राम को लिखिए। ओके, तो प्रिंट एक मेथड है और आउट जो है वो रेफरेंस वेरिएबल है जो कि प्रिंट स्ट्रीम क्लास के ऑब्जेक्ट का रेफरेंस क्रिएट, अ, अ, कंटेन किया हुआ है। और इसके अंदर हम लोग जो भी डबल कोट्स में पास करने वाले हैं प्रिंट के अंदर, वो हमारा जो ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है पैरेंथेसिस में डबल कोट्स के अंदर हेलो वर्ल्ड लिखा हुआ है, तो हम जैसा भी इस डबल कोट्स के अंदर लिखने वाले हैं, जो कुछ भी आप लिखेंगे वो एज इट इज़ स्क्रीन पे प्रिंट होने वाला है। मैं आपको बता देता हूँ, आउटपुट को प्रिंट करवाने के लिए आप डबल कोट्स में जो भी लिखेंगे पैरेंथेसिस के अंदर, ये जो लिखा हुआ है hello world, hello comma world लिखा हुआ है मैंने, और स्पेस भी दिया हुआ है, और उसके बाद इसको सेमी कॉलन से टर्मिनेट कर दिया है और इसको कर्ली ब्रैकेट से क्लोज कर दिया है। तो अब जो भी यहाँ पे लिखने वाला है वो एज इट इज़ प्रिंट होने वाला है। ये एक ओवरव्यू था Java Program का, हमारा बेसिक सा स्ट्रक्चर था। आई होप आपको समझ में आया होगा। और अब इसके, इसके बाद हम देखते हैं कि ये प्रोग्राम हमारा कैसे एग्जीक्यूट होने वाला है। ये देखिए एग्जीक्यूशन ऑफ our program. तो जैसा कि मैंने आपको पिछले स्लाइड्स में बताया था कि मैंने हेलो वर्ल्ड जो है वो क्लास का नाम रखा हुआ था, और जो हमारा फाइल का जो मैं, मैंने जो फाइल थी, जो मेरी फाइल थी वो उसका नाम भी मैंने हेलो वर्ल्ड डॉट जावा रखा है। और ये चीज़ कंपलसरी है, आप अगर आप जो भी अपनी क्लास का नेम देने वाले हैं वही आप अपने फ़ाइल का नेम देंगे और उसको डॉट जावा एक्सटेंशन से सेव करेंगे। अगर आप उस फाइल को नहीं, अगर आप अलग नेम देंगे, कुछ भी अलग नेम देने वाले देंगे तो देंगे तो आपका एरर शो करने वाला है, मैं आपको बता देता हूँ। इसलिए आप वही नेम दीजिए अपने फ़ाइल का जो आपने वहाँ पे क्लास का नेम दिया हुआ है। और हमेशा ये याद में रखिए कि अगर आपने वहाँ पे एच कैपिटल बनाया हुआ है तो फ़ाइल का नाम देते टाइम भी आपको एच कैपिटल बनाना है, एज इट इज़ आपको फ़ाइल का नेम देना है। तो मैंने डॉट जावा नेम से अपना फ़ाइल सेव किया हुआ है और इसको कंपाइलर कंपाइल करेगा और डॉट क्लास फाइल में कन्वर्ट कर, कर देगा हेलो वर्ल्ड डॉट क्लास। और ये जो डॉट क्लास फाइल होगी, जावा वर्चुअल मशीन जे वी एम इसको एग्जीक्यूट करेगा और हेलो वर्ल्ड हमारे स्क्रीन पे आउटपुट शो करवा देगा। देख, देख सकते हैं आप जैसा कि हेलो वर्ल्ड ये शो हो रहा है हमारे स्क्रीन आउटपुट में। तो हमने जो पिछले स्लाइड में देखा कि हमने हेलो वर्ल्ड पास किया हुआ था, अगर आप यहाँ पे कुछ और पास करते हैं तो यहाँ पे आपका आउटपुट शो कुछ और होगा जो भी आप पास करेंगे। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.